नमस्कार, good afternoon to all of you. स्वागत है सभी का AdvaitEducation में। मैं आपका होस्ट और दोस्त तरुण आज फिर से आपके लिए लेकर आया हूं कुछ खास, और ये रहने वाला है आपका world_press_freedom_index 2022। ये जितने भी आपके इंडेक्स होते हैं, जितने भी आपके रिपोर्ट होते हैं, यहाँ से बराबर क्वेश्चंस आपको पूछे जाते हैं। आप कोई भी एग्जाम उठा के देख लीजिए, चाहे यूपीएससी लेवल हो, चाहे स्टेट लेवल हो, पीएससी लेवल हो, व्यापम हो, SSC हो, कोई सा भी एग्जाम में जरूर यहाँ से प्रश्न पूछा जाएगा। यहाँ से नहीं पूछा जाएगा तो इससे संबंधित और कोई रिपोर्ट रहेगा और कोई इंडेक्स रहेगा, वहां से क्वेश्चन जो है वो पूछा जाता है। तो रिसेंटली जो जारी किया गया है, ये जो आपका जो रिपोर्ट है वो पब्लिश किया गया है, वो 3 मई को किया गया है। अब 3 मई को ही क्यों किया गया, इसके पीछे का कारण हम समझने की कोशिश करते हैं। 3 मई को मनाया जाता है विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक दिवस, यानी कि दुनिया भर में जितने भी आपके प्रेस हैं, जितने भी मीडिया हैं, चाहे वो सोशल मीडिया हो, चाहे वो प्रिंट मीडिया हो, चाहे आप लोगों का इलेक्ट्रॉनिक मीडिया हो, सारे के सारे मीडिया का कितना वो स्वतंत्र है, कैसे वो अपनी बातों को रख पाते हैं, वहाँ के गवर्नमेंट से बिना डरे बेझिझक कैसे अपनी बातों को रख पाते हैं, इसी के आधार पर यह जो इंडेक्स है, यह जो स्वतंत्रता सूचकांक है, वो जारी किया जाता है। भारत का इस बार क्या स्थान रहा है, क्या वो कारण है जिसके कारण भारत लगातार पिछड़ रहा है, इसके बारे में भी हम चर्चा करने वाले हैं। आइए हम शुरुआत करते हैं। सबसे पहले हम हेडिंग देखेंगे तो द, अ, हिंदुस्तान टाइम्स के अलावा और भी बहुत सारे जो, अ, न्यूज़ थे उन्होंने इसको हेडिंग के तौर पे अपना कवर किया है। इसमें क्लियरली मेंशन है कि भारत ने जो रिपोर्ट लेकर, भारत का जो रैंकिंग रहा है इस बार, है ना, वो 150 पहुंच गया है। कितना? 150। यानी कि पहले ये हुआ करता था 142 पे, 142 पे, 8 स्थान पीछे खिसक चुका है, 150 नंबर 150 पे आ चुका है। सर आप पूछेंगे कुल कितने देशों ने इसमें पार्टिसिपेट किया या फिर कुल कितने देशों का यहाँ पर लिया गया आंकड़ा, तो हम बातें करने वाले यहाँ पर कुल 180 देश, है ना। पूरे हम 180 देशों की तो बातें नहीं करेंगे, लेकिन हाँ जरूर टॉप 5, बॉटम 5 और इंडिया और उसके आसपास के जो पड़ोसी वाले जो देश हैं उनकी चर्चाएं हम जरूर करेंगे, ताकि देखेंगे तुलनात्मक रूप से कैसे हमारा जो पोजीशन है वो लगातार डाउन हो रहा है। आइए थोड़ा सा चर्चा करते हैं नेपाल की। यदि यहाँ पर हम बातें करते हैं, है ना, तो नेपाल है, पाकिस्तान है, कुछ दिए हुए हैं। पाकिस्तान हमसे पीछे है, 157 पे है। श्रीलंका की यदि हम यहाँ पे बातें करते हैं तो 146 है। बांग्लादेश जो है 162 है, है ना। म्यांमार जो है 176 है। यानी कि श्रीलंका हमसे थोड़ा सा पीछे है, बाकी सब हमसे लगभग आगे हैं। आगे इन द सेंस निगेटिव मामले में, क्योंकि 180 सबसे लास्ट हो जाता है, ठीक है। अच्छा, अब जैसे कि मैंने आप लोगों को बताया कि हर वर्ष यह जो है 3 मई को क्या किया जाता है, जनरली जारी किया जाता है, या 3 मई के बाद इसको हम लेकर आते हैं। आज है 4 मई, यानी कि कल इसको जारी किया गया था। अब आप प्रश्न पूछेंगे सर ये कौन जो है जारी करता है, क्योंकि वर्ल्ड लेवल का है, विश्व स्तर का है, तो कोई तो संस्थान होगी जो इसको जारी करती होगी। जी हाँ बिल्कुल, इस संस्थान का नाम है आरएसएफ, ठीक है ना। क्या नाम है? आरएसएफ। अब आरएसएफ यदि आप देखेंगे तो आपको फुल फॉर्म जो है कुछ और मिलता है, रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर्स। अब आप बोलोगे सर ये आरएसएफ क्यों है, तो ये उनका लोकल लैंग्वेज में है। अब लोकल लैंग्वेज कौन से सर, तो जी हाँ ये आपका फ्रांस का है, है ना। ये कहाँ की एक संस्था है? ये फ्रांस की एक संस्था है, ठीक है। तो सर इसका नाम होता है रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर्स। प्रश्न कई बार पूछा गया एग्जाम में कि रिपोर्टर विदाउट, विदाउट बॉर्डर्स जो रहती है वो क्या जारी करती है, या फिर WorldPressFreedom index जो रहता है, विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक, कौन सी संस्थान जारी करती है? तो फ्रांस की एक संस्थान है जिसका नाम है रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर्स। शॉर्ट में यदि कभी पूछे आप लोगों को तो आर एस एफ ये आपको समझना है, है ना। सर क्या ये एक सरकारी संस्थान है? जी नहीं। जैसे कि हमारे यहाँ होते हैं कुछ गैर सरकारी संस्थान या फिर गैर संस्कारी जो कि आपके जो बोलते हैं कि ऑर्गेनाइजेशंस, वैसे यहाँ पर होता है ये एक गैर सरकारी ऑर्गेनाइजेशन है, है ना, जिसको हम एनजीओ के नाम से भी जान सकते हैं। तो ये जो रहता है सर क्या करता है, हर वर्ष सूचकांक जो है वो जारी करता है, ठीक। आइए नजर डालते हैं वर्ल्ड मैप पर क्या क्या चीजें यहाँ पर हमको दृश्य हो रही हैं, क्या क्या चीजें हमको दिखाई दे रही हैं। यदि हम कलर कोडिंग की यहाँ पर हम बातें करेंगे तो जो डार्क कलर आपको नजर आ रहा है, है ना, जैसे यहाँ पे आप चाइना को देख सकते हैं, ठीक है, इधर ईरान इराक को देख सकते हैं, तो ये सारे के सारे जो आपको जो नेशंस नजर आ रहे हैं, जो डार्क कलर में एकदम कत्थई कलर में है, थोड़े डार्क रेड में है, वो ज्यादा डेंजरस स्टेट में है। जो थोड़े से आपके नारंगी कलर में है वो हैं, वो भी हैं डेंजर में है, थोड़े से इनसे कम है। और जो बिल्कुल आपके यहाँ पे लाइट कलर में नजर आ रहे हैं उन लोग क्या हैं, एकदम फ्री हैं। फ्री इन द सेंस वहां पर किसी भी प्रकार की आपको प्रेस में बाधा नहीं है, मतलब उन लोग टॉप में है, है ना। तो यहां से यदि मैं देखूं टॉप फाइव और बॉटम फाइव की यदि मैं बातें करूं तो एक बार नजर जरूर डालिएगा। नॉर्वे हो गया, फिनलैंड हो गया, स्वीडन। मैंने एक बार आप लोगों को और जिक्र किया था, जब भी मैं कुछ आप लोगों को जियोपॉलिटिकल या फिर इंटरनेशनल polity से संबंधित कुछ चीजें पढ़ाता हूं, इंटरनेशनल अफेयर से संबंधित चीजें पढ़ाता हूं, तो मैं हमेशा एक चीज का ध्यान आप लोगों की ओर आकर्षित हमेशा करता हूं कि ऊपर के जो तीन आपको देश नजर आ रहे हैं ना, ये जो तीन देश नजर आ रहे हैं, वन, टू और ये थ्री। आइए एक बार हम इसको जूम करके आपको दिखाते हैं, क्योंकि लास्ट टाइम मैंने एक और न्यूज आप लोगों के लिए लेकर आया था, जब स्वीडन और जो फिनलैंड है वो बोल रहे थे कि सर हमको नाटो के साथ जाके मिलना है। तो इस चीज की बात हम हमेशा आपको करते हैं, हमेशा आपको दिखाते हैं। उम्मीद करता हूं कि यहाँ पर आप लोगों की चीजें दिख रही होंगी, समझ आ रही होंगी, है ना। नहीं भी आ रही तो कोई दिक्कत नहीं, आप इसको जरूर देखिएगा। यूरोप में सर ये तीन ऊपर के जो देश नजर आएंगे आपको, है ना, ये आपको तीन जो देश हैं ये अलग है। यहाँ पर जो वन टू थ्री आप जो निकलेंगे ना वो आपके बाल्टिक है, वो अलग है। हम यहाँ की हम बातें कर रहे हैं, हम यहाँ पर नॉर्वे है ना, ठीक है, फिनलैंड और स्वीडन की यहाँ पर हम बातें कर रहे हैं, ठीक है। तो ये जो आपके जो तीन देश हैं ये जनरली किसी भी जो बड़े-बड़े इंडेक्स रहते हैं या फिर कोई भी अच्छे वाले जो इंडेक्स रहते हैं, जहां पर टॉप में होना चाहिए, जहां पर अच्छे क्वालिटी में होना चाहिए, उसमें हमेशा इन लोग आगे रहते हैं जनरली। हमने बताया था, है ना। यहां पर आप नजर डालिए तो नॉर्वे जो है वो नंबर वन पे है, ठीक है, फिनलैंड नंबर टू पे, स्वीडन नंबर थ्री पे, और उसी के नीचे एक और देश है, ये देखिए छोटू सा है यहाँ पर, जिसको हम लोग डेनमार्क के नाम से जानते हैं। तो ये जो डेनमार्क है बिल्कुल यहाँ पर नीचे पड़ेगा, है ना। तो डेनमार्क अभी सर चौथे नंबर पे और क्रोएशिया जो है वो आपका, सॉरी कोस्टारिका जो है वो आपका पांचवें नंबर पे है। दूसरी यदि यहाँ पर हम बातें करते हैं सर, सबसे नीचे सबसे खतरनाक पोजीशन पे जो है वो आपका इरिटेरिया है। नॉर्थ कोरिया जो है, यानी कि आपकी जो उत्तर कोरिया है किम जोंग उन, वो आपका 179 पे है। फिर तुर्कमेनिस्तान 178, चाइना भी देखो कितने खतरनाक पोजीशन पे है 177 वही एक अफ्रीकन कंट्री जिबूती है ना, जिबूती भी सर आपका 176 यहाँ पर आपको नजर आएगा, जिबूती ये 176 पोजीशन पर है। तो ये आपके वर्ल्ड लेवल पे हो गए। इंडिया की यहाँ पर हम बातें अभी करेंगे, सारी चीजें जानकारी लेंगे यहाँ पर, है ना। आइए इंडिया के बारे में समझते हैं, ठीक है। तो ये आपको ऑलरेडी बता दिया हमने कि नॉर्वे जो है सर इस स्थान पर है, है ना। इंडिया की यदि हम बातें करें तो आपका डेढ़ सौ स्थान पर आ चुका है, यानी कि 150 पे आ चुका है। और ये हमारे लिए भी सोचने वाली बात है कि हम इतने पीछे क्यों हैं, हमारा जो इंडेक्स है इतना पीछे क्यों चला गया है। यानी कि 180 देशों में हम जब भारत की हम बातें करते हैं, भारत एक बड़े लोकतांत्रिक देशों में से एक है। जी सेवन तो नहीं बोलेंगे, लेकिन ब्रिक्स हो गया, है ना, जी ट्वेंटी हो गया, ऐसे बड़े बड़े संगठनों में भारत जो है नेतृत्व करता है। इसके बावजूद वो क्या कारण है, है ना, कि इतने दुनिया के बड़े-बड़े जो पावरफुल देश हैं उसके सामने हम पानी भी नहीं भरते, यानी कि हमारा जो रैंक है इतना नीचे चला गया है। अब ये जो लाइंस लिखी गई हैं ये मेरी लाइन नहीं है या फिर मैंने किसी से नहीं ली है, ये वो लाइन है जो आरएसएफ ने अपने रिपोर्ट में जारी करी है, ठीक है ना। आरएसएफ की रिपोर्ट से हूबहू मैंने ये जो लाइंस है वो खरीदी, मतलब सॉरी खरीदी नहीं, ये लाइंस जो मैंने हूबहू वहां से कॉपी करी है। इनका यह मानना है कि भारत में तथाकथित सो कॉल्ड राष्ट्रवादी, ठीक है ना, इनका यह मानना है कि भारत में सो कॉल्ड राष्ट्रवादियों के कारण, तथाकथित राष्ट्रवादियों के कारण ऐसी स्थितियां निर्मित हुई हैं कि वो धर्म के नाम पर, मतलब एक अभी मैसेजेस आपने देखा होगा बहुत सारे मीम्स वगैरह के तौर पे या फिर जो सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म की तरफ से आते हैं कि धर्म के रास्ते पर, धर्म के लिए लड़ना तो हर कोई चाहता है लेकिन धर्म के मार्ग पर चलना कोई नहीं चाहता, ऐसा। तो आप चाहे किसी भी रिलीजन की आप बातें कर लीजिए, सारे रिलीजन में चीज़ें प्रॉब्लम्स आपको देखने को मिलेंगी कि उन्होंने एक बोलते हैं ना एक स्टेरियोटाइप करके कि भैया आपको ऐसा करना ही पड़ेगा, ऐसा नहीं करोगे तो आप इसको फॉलोअर नहीं, आप इसके मानने वाले नहीं हो। तो ऐसी इनका मानना है, इन्होंने अपनी रिपोर्ट में कहा है कि ये पत्रकारों को, है ना, यदि सरकार के खिलाफ कुछ बोल दिया या फिर कुछ ऐसा इन्होंने स्टेटमेंट दे दिया तो उनको डराने धमकाने की इन लोग कोशिशें करते हैं। अच्छा, दूसरी सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि सर ये इंडेक्स जो जैसे कि नंबर वन हो गया, टू हो गया, फाइव हो गया, डेढ़ सौ हो गया, एक सौ अस्सी जा रहा है, इसका आधार क्या है, मतलब किस चीज को बेस मानकर, किस चीज को आधार मानकर ये रिपोर्ट जो है वो जारी की जाती है। जैसे हम आपको बोलेंगे ना, आपको हमने ग्रेडिंग दी सर, आपने हम हमने आपको ए ग्रेड दिया, हमने बी दिया, सी दिया, डी दिया, एफ दिया, ऐसे बहुत सारे हमने ग्रेडिंग दी। तो कुछ ना कुछ हम बेस मानेंगे, कुछ ना कुछ आधार हम मानेंगे, तो किस चीज को आधार माना जाता है, समझिए। बहुत सारे पैरामीटर है जिसमें सबसे पहला नंबर वन पैरामीटर है फेक न्यूज या फेक प्रोपोगंडा। याद रखना क्या होता है, फेक न्यूज या फिर फेक प्रोपोगंडा। यदि जो पत्रकार हैं, जो जर्नलिस्ट हैं, है ना, वो फेक न्यूज फैलाते हैं या फिर सरकार के डर से या किसी पावरफुल व्यक्ति के डर से, कोई भी हो सकता है, जनरली देशों में, लोकतांत्रिक देशों में सरकारी पावरफुल होती है, और यदि तानाशाह देशों की यदि वहां पर बातें करें तो वो व्यक्ति तानाशाह जो रहता है वो पावरफुल हो जाता है। क्योंकि यहां से यदि आप नोटिस करेंगे तो अधिकांशतः ये वो देश हैं जहां पर आपके तानाशाह लोग बैठते हैं या फिर साम्यवादी लोग बैठते हैं। चाइना है, तुर्कमेनिस्तान है, नॉर्थ कोरिया, यहां पर जनरली आपको साम्यवादी या फिर तानाशाह वाली सरकार देखने को मिलेंगे, ठीक है।
ऐसी स्थिति में जब भारत एक लोकतांत्रिक देश है तो उसका इतना पीछे क्यों जाना, उसका इतने पीछे जाना, इसका क्या कारण है? तो हम यहाँ पर बातें करेंगे जो कि चिंताजनक है। चौथा स्तंभ कहा जाने वाला हमारा जो मीडिया है उसका स्तर जो है काफी ज्यादा गिर चुका है, समझिएगा। यह जो काम है वो आजकल के जो टीचर्स हैं, एडुकेटर्स हैं, लाइक सर कल मैंने एक रिपोर्ट लेकर आया था, कल का आपने वीडियो मेरा भी देखा होगा, रात में मैंने वीडियो जो लेकर आया था भारत की बेरोजगारी से संबंधित। आज मैं वर्ल्ड फ्रीडम इंडेक्स से संबंधित ये चीजें लेकर आ रहा हूं, है ना। ये सारे के सारे काम हमारे भारतीय मीडिया का होना चाहिए था, मतलब लोगों की जो एक्चुअल प्रॉब्लम्स हैं, जो वर्तमान में जो चल रही हैं, वो चीजें हमको दिखानी चाहिए थी, ना कि धार्मिक उन्माद को बढ़ावा देना। ये एक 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 मतलब एक अच्छे पत्रकारिता का या फिर एक अच्छे जर्नलिज्म का एक पहचान होना चाहिए। लेकिन यहाँ पर हो क्या रहा है कि स्तर जो है सर बहुत ज़्यादा गिरा हुआ है, और जो करना चाहता है, ऐसा नहीं कि सारे पत्रकार बिक गए हैं या फिर सारे पत्रकार नहीं करते, कुछ पत्रकार हैं जो बिल्कुल अभी भी करते आ रहे हैं और करते हैं, तो उनको बंद करा दिया जाता है, उनका मुंह बंद कर दिया जाता है, या फिर उनको शारीरिक या मानसिक रूप से प्रताड़ित कर दिया जाता है। शारीरिक तो समझ आता होगा सर, शारीरिक में कैसे, यदि वो कहीं ऑफिस जा रहा है तो सर उस पर कुछ हमला हो गया, या फिर आ, किसी ने उस पर अटैक कर दिया, फिर उसकी फैमिली को थ्रेट कर दिया। मानसिक का मतलब क्या होता है, यदि वो कहीं पर जा रहा है तो उसके साथ गाली गलौज करना, मारपीट नहीं कर रहे आप, उनके साथ गाली गलौज कर रहे हैं, या फिर क्या कर रहे हैं सर, उनको पर्सनल कुछ कमेंट्स कर रहे हैं। अब जैसे यहाँ पर यदि कोई बच्चा या फिर कोई भी व्यक्ति यूट्यूब में बोल रहा है या पढ़ा रहा है, या फिर यूट्यूब में न्यूज़ आ रही है, न्यूज़ भी आते हैं आजकल, है ना, उस पर क्या करना है सर, उस पर भद्दे कमेंट्स करना एक प्रकार का मानसिक प्रताड़ना होता है। वीडियोस को डिसलाइक कर देना, क्योंकि देखो अभी हालांकि फेस जो यूट्यूब ने डिसलाइक फीचर जो हटा दिया, बट पहले ऐसा होता था ना कि लाइक से कई बार देखना लाइक से ज़्यादा संख्या डिसलाइक्स की होती थी, इसका मतलब आप उसको साइड करना चाहते हो, उसको आप डिमोटिवेट करना चाहते हो। ऐसे बहुत सारी चीज़ें हैं जिसके कारण जो भारत का जो पत्रकारिता स्तर है वो लगातार गिर रहा है, और 142 से अभी ये 150 का जो लेवल है वहां तक पहुंच चुका है। ठीक है, आइए सर आगे हम यहाँ पर ये चीजें आई थिंक समझ आ गई होंगी, बाकी ये तो मैंने ऑलरेडी बता ही दिया है। दूसरा सबसे महत्वपूर्ण बात है, कई बार आप लोगों को थीम भी पूछा जाता है, यानी कि विषय क्या चीज है, है ना, इस वर्ष का जो विषय है, इस वर्ष की जो थीम है वो क्या चीज है, ये भी आप लोगों को कई बार पूछी जाती है। तो इस वर्ष का जो थीम है, इस वर्ष का जो विषय है वो याद रखेंगे, है ना, जर्नलिज्म अंडर डिजिटल सीज, यानी कि सर बंधे हुए बंधे हुए तौर पर डिजिटल पत्रकारिता। कैसे बंधे हुए? सरकारी बंधनों से समझ लो या फिर पावरफुल लोगों के बंधनों से समझ लो, है ना, बंधे हुए लोगों से पत्रकारिता, और इनसे हमको क्या करना है, छुटकारा दिलाना है। मतलब जो पत्रकार हैं, जो जर्नलिस्ट हैं, वो अपनी बातें बेबाकी से, अपनी बातें खुले तौर पर रख सकें। तो हम ऐसा उम्मीद करेंगे कि आने वाले वर्षों में यह जो जो स्तर है, यह जो लेवल है 142 से जो 150 चला गया है, वो कम से कम स्तर का जो लेवल है वो बढ़े, सुधरे, मतलब हम थोड़े पहले नंबर पर आने की कोशिश करें। टू डिजिट में आना तो हमारे लिए अभी भी सपना है, लेकिन ऐसा हम उम्मीद करते हैं, ऐसा कोशिश करते हैं कि ये चीज़ें हमारे साथ संभव हो सके। ठीक है, आइए सर, अब जाते जाते आप लोगों से एक प्रश्न है, इसका आंसर आप सभी को देना है, बहुत ही इजी प्रश्न है, है ना। प्रश्न यह है, फ्रीडम ऑफ प्रेस यानी कि सर प्रेस की जो स्वतंत्रता है यह भारत के किस आर्टिकल में, भारत के किस अनुच्छेद में वर्णित है, है ना। आप इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन पढ़ते हो वहां पर, और काफी इजी है, ये मौलिक अधिकारों के अंतर्गत आता है, फंडामेंटल राइट्स के अंतर्गत आता है, आप सभी को पता होगा मुझे ऐसा लगता है। तो संविधान के किस अनुच्छेद में, संविधान के किस आर्टिकल में यह कहा गया है कि फ्रीडम ऑफ प्रेस यानी कि प्रेस की स्वतंत्रता को बताया गया है या फिर वर्णित किया गया है। तो उम्मीद करता हूं कि यह जो आज का जो सेशन है, यह जो वीडियो है आप लोगों को पसंद आया होगा। पसंद आया तो अपने दोस्तों के साथ लाइक और शेयर जरूर करना ना भूलें, चैनल को सब्सक्राइब करें, और जो भी आपको और भी वीडियोस जो लगते हैं कि सर हम पे इस टॉपिक पे वीडियो चाहिए, तो बिल्कुल आप कमेंट करिए कि इस टॉपिक पे आपको वीडियो चाहिए, आपके लिए बहुत ही जल्द वो वीडियो जारी कर दिया जाएगा। और इस प्रश्न का भी आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में जरूर करिए। तब तक रखिए अपना ख्याल। Thank you so much, take care, bye bye, जय हिंद।